तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि आप इस तरह का जो visitingcard होता है उसे आप कैसे डिजाइन कर सकते हो, जैसा कि अभी आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो। और साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि इसे आप ए फोर साइज में कुछ इस तरह से दस पीस कैसे बना सकते हो। तो सभी कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है रजा कुमार और आप देख रहे हो आपका अपना YouTube channel advancetechraja। तो अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Please चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह का visitingcard बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो अपना photoshop है उसको ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपना photoshop ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो अभी मेरा photoshop ओपन हो चुका है। तो photoshop ओपन होने के बाद अभी आप यहाँ पे लेयर वाला जो ऑप्शन है इसको इनेबल करना है। तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ से विंडोज़ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से लेयर पे क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे लेयर का जो ऑप्शन है वो इनेबल हो जाएगा। तो लेयर का ऑप्शन इनेबल होने के बाद अभी आपको यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करना होगा जिसमें कि हम अपना जो visitingcard है उसको डिजाइन करने वाले हैं। तो उसके लिए सिंपली आप यहाँ से फाइल पे क्लिक करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का न्यू पेज का जो ऑप्शन है वो आ जाएगा। तो यहाँ पे हम एक साइज क्रिएट करेंगे जो कि visitingcard का साइज होता है। तो सबसे पहले हम इसमें इंचेस सेलेक्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से और इसमें भी इंचेस सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से पिक्सल इंचेस चूज कर लेंगे और यहाँ से हम विथ में डालेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंचेस और यहाँ से हम हाइट पे डालेंगे टू इंचेस और यहाँ से रेजोल्यूशन रखेंगे हम थ्री हंड्रेड और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा जो एक visitingcard का यहाँ पे एक साइज है यहाँ पे बन के तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे हम अपनी दुकान का सबसे पहले नाम ऐड करेंगे। जो भी दुकान का आपका नाम हो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे एक मेडिकल शॉप का visitingcard बनाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पे अपना नाम एंटर कर लेता हूँ। तो नाम ऐड करने के लिए सिंपली भी आपको यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से आपको टेक्स्ट टूल का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पे देख सकते हो। तो सबसे पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से कोई सा भी पहले इंग्लिश फॉन्ट यहाँ पे चूज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे एरियल फॉन्ट का यूज कर रहा हूँ, आप चाहे तो किसी भी फॉन्ट का यूज कर सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फॉन्ट चूज कर लेंगे एरियल। फॉन्ट चूज करने के बाद अभी आपको यहाँ पे जो भी लिखना हो आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जो भी शॉप का नाम है उसको टाइप करेंगे। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। नाम टाइप करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे नाम टाइप कर दिया अररिया मेडिकल। तो आपका जो भी शॉप का नाम हो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से टाइप कर लेना है और यहाँ से इस फॉन्ट के स्टाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ब्लैक को चूज कर लेंगे। यहाँ पे ये हमारा जो फॉन्ट है वो बोल्ट हो जाएगा कुछ इस तरह से। बोल्ट होने के बाद अभी आपको यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट करना है और यहाँ से आपको अपने हिसाब से इसे एडजस्ट करके यहाँ पे लगा देना है। तो इस तरह से आपको लगा देना है। आपको जहाँ भी अच्छा लगे आप यहाँ पे इस तरह से लगा सकते हो। और ये लगाने के बाद हम इसका जो कलर है वो चेंज करने वाले हैं। तो कलर चेंज करने के लिए सबसे पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो इसका लेयर यहाँ पे शो कर जाएगा। तो हम यहाँ पे इसके लेयर पर राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ये ब्लेंडिंग का ऑप्शन खुलने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे एक ऑप्शन दिख रहा होगा ग्रेडियंट का। तो यहाँ पे देख सकते हो ग्रेडियंट ओवरले। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद अभी आपको यहाँ पे इस कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप जो भी कलर ऐड करना चाहें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे इस वाले पार्ट में यहाँ पे कोई सा भी कलर चूज़ कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे कलर वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं रेड कलर को चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ। और इस तरह से मैं रेड का ओपेसिटी थोड़ा ज़्यादा रखता हूँ और मैं इस तरह से करता हूँ। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे जिस भी डिज़ाइन का बनाना चाहते हो आप इस तरह से बना सकते हो। इतना होने के बाद ओके पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसमें एक स्ट्रोक ऐड करेंगे।
तो स्ट्रोक ऐड करने के लिए सिंपली अभी आपको यहाँ पे स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्ट्रोक का जो कलर है वो चूज कर लेना है। जो भी स्ट्रोक का कलर आप यहाँ पे रखना चाहें आप यहाँ पे रख सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे व्हाइट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। और इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे ड्रॉप शैडो का एक ऑप्शन दिखेगा सबसे ऊपर में, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप अपने हिसाब से यहाँ पे अपना जो सेटिंग है वो कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे नॉर्मली रखता हूँ, सिर्फ यहाँ पे ब्लेंड मोड को मैं यहाँ पे नॉर्मल करता हूँ और यहाँ से साइज को थोड़ा सा मैं इंक्रीज करता हूँ इस तरह से। इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो फॉन्ट है वो कुछ इस तरह से बन चुका है। तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे टाइप करना है, जो भी आपके दुकान में जो सामान अवेलेबल है आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो फिर से हम यहाँ पे टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम कुछ इस तरह से टाइप करेंगे। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया है, आपको जो भी टाइप करना हो आप यहाँ पे टाइप कर लेना और उसके बाद आप यहाँ पे साइज को थोड़ा सा कम कर लेना। जैसे मैं यहाँ पे दस का रखता हूँ साइज यहाँ पे, तो इस तरह से आपको टाइप कर लेना है। और ये टाइप करने के बाद आप अपने हिसाब से इसे लगा सकते हो जहाँ भी लगाना हो आपको। यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया all type medicine available here. और ये टाइप करने के बाद अभी आपको यहाँ पे कुछ पीएनजी को ऐड करना है। तो पीएनजी ऐड करने के लिए सिंपली आप यहाँ से फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं आपको कुछ पीएनजी का लिंक दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हो। तो फिलहाल मेरे पास यहाँ पे मेडिसिन का जो पीएनजी है वो है, तो मैं यहाँ पे इसे सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये मेडिसिन है, तो मैं इसको यहाँ पे पकड़ के कुछ इस तरह से इस वाले पेज पे ला के छोड़ दूंगा। तो इसका एक कॉपी बन जाएगा यहाँ पे और इसे मैं यहाँ से कट कर लूंगा कुछ इस तरह से। और इसे मैं बड़ा करके यहाँ पे शिफ्ट और ऑल्ट की मदद से इस तरह से छोटा कर लूंगा, यहाँ पे इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। आपको जहाँ भी लगाना हो आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे एक जो ट्वेंटी फोर इंटू सेवन का जो लोगो होता है उसको ऐड करना है। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस वाले पीएनजी को सिलेक्ट करके ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम इसको भी पकड़ के कुछ इस तरह से इस वाले पेज पे लाके छोड़ देंगे और इसे हम यहाँ से कट कर लेंगे और इसे हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे और इस वाले पीएनजी को हम इसके ऊपर रखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे। तो जैसे आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो इसका लेयर यहाँ पे शो कर जाएगा। तो इस लेयर को पकड़ के हम कुछ इस तरह से ऊपर रखेंगे तो ये इसके ऊपर आ जाएगा और यहाँ से शिफ्ट और ऑल्ट की मदद से इस तरह से छोटा कर लेंगे और यहाँ पे हम सेंटर में कुछ इस तरह से लगा देंगे। तो अभी आप देख सकते हो इतना काम अभी हमारा हो चुका है। इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे जो भी डॉक्टर बैठते हैं आपके दुकान में या फिर जो भी प्रोपराइटर है आपका दुकान का, आपको उसका डिटेल यहाँ पे भरना है और साथ ही आप उसका जो मोबाइल नंबर है वो ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए सिंपली अभी आपको यहाँ पे शेप टूल पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको रेक्टेंगल टूल को चूज कर लेना है। और रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे ध्यान देना है, ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है वो आपका सिलेक्ट होना चाहिए। और ये सिलेक्ट होने के बाद अभी आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से एक शेप क्रिएट करना है, जैसे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, आपको भी कुछ इस तरह से एक शेप क्रिएट कर लेना है। तो इस तरह से शेप क्रिएट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे इस वाले पोर्शन पे आना है। यहाँ पे देख सकते हो इस वाले नॉब पे आना है और यहाँ से आपको शिफ्ट को दबा के रखना है और कंट्रोल को दबा के रखना है और आपको कुछ इस तरह से ऐसा शेप क्रिएट करना है और इसे हम यहाँ पे शिफ्ट की मदद से इस तरह से एडजस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे कुछ इस तरह का एक यहाँ पे शेप क्रिएट कर लिया है। तो इस तरह से आपको भी कर लेना है शिफ्ट की मदद से। और ये क्रिएट करने के बाद अभी आपको इसका जो कलर है वो चेंज करना है। तो कलर चेंज करने के लिए सिंपली अभी आप इसे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसके लेयर पे राइट क्लिक करेंगे, ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे आप ब्लेंडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का ब्लेंडिंग ऑप्शन खुल जाएगा। तो यहाँ पे हम ग्रेडियंट ओवरले वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से जो भी कलर ऐड करना चाहें ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इस वाले कलर पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसका जो कलर है हम चेंज कर देंगे कोई दूसरा कलर।
जैसे कि मैं यहाँ पे ये वाला कलर चूज़ कर लेता हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ और यहाँ से मैं इसका जो ओपेसिटी है कुछ इस तरह से बढ़ा लेता हूँ। यहाँ से आप चाहें तो दूसरा कलर भी ऐड कर सकते हो। फिलहाल मुझे यही कलर अच्छा लग रहा है तो मैं यहाँ पे ऐड कर लेता हूँ इसको और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से भी ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इतना होने के बाद अभी आप इसे सेलेक्ट करेंगे और इसके लेयर पे राइट क्लिक करके यहाँ से रेस्टराइज लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो इतना भी हमारा हो चुका है और इतना होने के बाद अभी हम इसमें दो नाम ऐड करने वाले हैं, इसलिए मैं यहाँ पे बीच में एक लाइन खींचूंगा। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे आएंगे और यहाँ से शेप टूल पे राइट क्लिक करके रेक्टेंगल टूल को चूज कर लेंगे। और ये चूज करने के बाद अभी आपको यहाँ पे फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है इसको चूज कर लेना है। और इतना सेटिंग करने के बाद अभी आपको इसका जो कलर है वो रखना है व्हाइट कलर। इस तरह से कलर चेंज कर लेंगे और यहाँ से ओके करेंगे और इस तरह से हम यहाँ पे एक लाइन खींचेंगे। यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से एक लाइन खींच लेंगे और ये लाइन खींचने के बाद मूव टूल को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम लाइन का जो ये लेंथ है कुछ इस तरह से बढ़ाएंगे अपने हिसाब से और यहाँ से इंटर प्रेस करेंगे और यहाँ से इस तरह से जूम करके अपने हिसाब से इसका जो लाइन है थोड़ा सा थोड़ा सा हम कम करेंगे इस तरह से और इसे हम यहाँ पे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे जहाँ भी हमको रखना है आप यहाँ पे इस तरह से एडजस्ट कर सकते हो। तो अभी आप देख सकते हो ये देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो इस तरह से आपको भी कर लेना है और ये करने के बाद अभी आपको यहाँ पे टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करना है या फिर आप इसी टेक्स्ट को यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे इस वाले टेक्स्ट को सेलेक्ट करता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करके माउस से नीचे खींचेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा। और ये कॉपी बनने के बाद अभी आपको यहाँ पे टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करना है। इस तरह से सिलेक्ट करेंगे सभी टेक्स्ट को और यहाँ से हम जो भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। तो आप यहाँ पे जो भी टाइप करना चाहते हो कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे नाम टाइप कर लेता हूँ। नाम टाइप करने के बाद अभी आप इसे सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से और यहाँ से कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसका जो कलर है हम रखेंगे व्हाइट और यहाँ से ओके कर देंगे। और यहाँ से मूव टूल को सिलेक्ट करके इस तरह से ऊपर में रखेंगे यहाँ पे और फिर से हम इसी का एक कॉपी बनाएंगे। तो कॉपी बनाने के लिए शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करके माउस से नीचे खींचेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा। कॉपी बनने के बाद फिर से हम यहाँ पे टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करके इस तरह से सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से जो भी मोबाइल नंबर हो इसका आप यहाँ पे टाइप कर लेना। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से हो चुका है। इसे हम यहाँ पे थोड़ा सा छोटा कर लेंगे मोबाइल नंबर को, इस तरह से रख लेंगे और यहाँ पे हम लगा देंगे। तो इतना हो चुका है। अभी हम फिर से दूसरा नाम ऐड करेंगे तो फिर से हम यहाँ पे इस वाले टेक्स्ट को सेलेक्ट कर शिफ्ट और अल्ट की मदद से इस तरह से मूव करेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा। और फिर से हम यहाँ पे जो भी लिखना चाहें यहाँ पे लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ और ये टाइप करने के बाद फिर से हम इसका एक कॉपी बनाएंगे नीचे कुछ इस तरह से शिफ्ट और अल्ट की मदद से। और फिर से हम यहाँ पे टेक्स्ट टूल को सिलेक्ट करके इस तरह से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हम दूसरा नंबर टाइप करेंगे। नंबर टाइप करने के बाद अभी आप देख सकते हो हमारा जो इतना काम है अभी हमारा खत्म हो चुका है। और इतना होने के बाद अभी आप चाहें तो इसमें एक मोबाइल का जो लोगो है वो भी ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे फाइल पे क्लिक करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस वाले पीएनजी को सिलेक्ट करके ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो इसको सबसे पहले हम यहाँ पे व्हाइट में कन्वर्ट करेंगे। तो उसके लिए सिंपली आप इसे सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल एल प्रेस करेंगे और यहाँ से इस वाले आउटपुट को पकड़ के कुछ इस तरह से मूव करेंगे तो ये व्हाइट में हो जाएगा। और इतना होने के बाद ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और इसे हम यहाँ पे इस तरह से मूव करके यहाँ पे लाएंगे और यहाँ पे भी छोड़ देंगे। तो जैसा आप इसे छोड़ेंगे तो ये अभी आपको नहीं दिख रहा होगा, तो इसे हम यहाँ से बड़ा कर लेंगे। तो बड़ा करने के बाद अभी आपको यहाँ पे इसके लेयर को सबसे ऊपर रखना है, यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरह से। तो यहाँ पे ये ऊपर में आ जाएगा और यहाँ से शिफ्ट और अल्ट की मदद से हम इस तरह से छोटा कर लेंगे और यहाँ पे हम बिल्कुल इसके नंबर के सामने इस तरह से एडजस्ट कर लेंगे। मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, इस तरह से मैं यहाँ पे एडजस्ट कर लूंगा। और इसी तरह से हम यहाँ पे ऊपर में भी इसका एक कॉपी बना लेंगे। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करके माउस से कुछ इस तरह से मूव करेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे दोनों तरफ यहाँ पे ऐड कर दिया है।
तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे में जो भी आपका एड्रेस रहता है उसको ऐड करना है। तो उसके लिए फिर से अभी आपको यहाँ पे टूल वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ से आपको रेक्टेंगल टूल को चूज कर लेना है और यहाँ से कुछ इस तरह से यहाँ पे शेप क्रिएट कर लेंगे नीचे कुछ इस तरह से। ये क्रिएट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे इसका जो कलर है वो चेंज करना है। तो हम यहाँ पे लेयर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो इसका लेयर यहाँ पे शो कर रहा है, ये वाला लेयर है। तो उसके लेयर के सामने हम देखेंगे तो यहाँ पे आपको कलर का एक ऑप्शन दिखेगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो भी कलर ऐड करना चाहें कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे रेड कलर ऐड करने वाला हूँ और यहाँ से ओके करता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो इसके ऊपर में जो ये पीएनजी का थोड़ा सा पार्ट है वो आ रहा है, तो इसको हम सबसे ऊपर रखेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसे सेलेक्ट करेंगे और लेयर को पकड़ के हम कुछ इस तरह से ऊपर रख लेंगे। तो ये अभी आप देख सकते हो ये भी हमारा सही हो चुका है और इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, जहाँ भी रखना है आप यहाँ पे रख सकते हो। तो इतना होने के बाद फिर से इसे सेलेक्ट करेंगे और इसके लेयर पे राइट क्लिक करके रेस्टोराइज लेयर पे क्लिक कर देंगे। तो ये भी हमारा सही हो चुका है। और इतना होने के बाद अभी आपका जो भी एड्रेस हो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो एड्रेस टाइप करने के लिए फिर से हम यहाँ पे इस वाले टेक्स्ट को सिलेक्ट करेंगे और इसका एक कॉपी बना लेंगे, शिफ्ट और अल्ट की मदद से इस तरह से कॉपी बना लेंगे। और यहाँ पे हम जो भी इसका एड्रेस हो सबसे पहले हम इसका टाइप कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे अपना एड्रेस टाइप कर लेता हूँ। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे पूरा एड्रेस टाइप कर दिया है। एड्रेस टाइप करने के बाद कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, इस तरह से सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे देख सकते हो। और ये सिलेक्ट करने के बाद सबसे पहले हम इसका जो कलर है रखेंगे व्हाइट और यहाँ से ओके कर देंगे। और यहाँ से मूव टूल की मदद से इस तरह से जूम आउट करके यहाँ पे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेता हूँ, आप अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे ऐड कर लिया है और यहाँ पे अभी मेरा जो एड्रेस है वो पूरी तरह से यहाँ पे ऐड हो चुका है। तो इतना होने के बाद अगर आप इसमें एक प्लस का जो आइकन है वो मेडिकल में जो रहता है लोगो, वो अगर आप ऐड करना चाहते हो तो वो भी ऐड कर सकते हो। तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे शेप टूल पर राइट क्लिक करेंगे, रेक्टेंगल टूल को चूज कर लेंगे और इस तरह से हम एक यहाँ पे शेप क्रिएट कर लेंगे, यहाँ पे देख सकते हो। और इसका कलर हम चेंज करेंगे तो यहाँ पे हम कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से रेड कलर को चूज करके ओके कर देंगे। इस तरह से एक शेप यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। इसी को हम यहाँ पे एक और कॉपी बनाएंगे तो उसके लिए फिर से हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करेंगे और माउस से कुछ इस तरह से मूव करेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा और इस तरह से मूव भी हो जाएगा। और इतना होने के बाद अभी हम यहाँ पे दोनों लेयर को इस तरह से लिंक कर लेंगे और लिंक करने के बाद कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो इसका दोनों एक ही इमेज में कन्वर्ट हो जाएगा और इसे हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। ये होने के बाद अगर आपको चाहे तो इस बार भी लगा सकते हो। तो उसके लिए फिर से शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करेंगे और माउस से कुछ इस तरह से मूव करेंगे तो एक यहाँ पे भी कॉपी इसका चला जाएगा। तो इस तरह से अभी हमारा इतना हो चुका है। तो अभी आप देख सकते हो कि हमारा जो आईडी कार्ड है वो कुछ इस तरह से बन के तैयार हो चुका है। तो अगर आपको ये ए फोर साइज में ऐड करना है या फिर प्रिंट करना है तो उसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पे सभी लेयर को इस तरह से लिंक करेंगे। जितना भी लेयर हमने क्रिएट किया है सभी लेयर को लिंक करेंगे, कंट्रोल ई प्रेस करेंगे। तो जैसे आप कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो ये जितना भी लेयर था वो एक ही इमेज में कन्वर्ट हो जाएगा। और एक ही लेयर में क्रिएट होने के बाद अभी आपको यहाँ पे सबसे पहले इसे आपको यहाँ पे साइड में रखना है और यहाँ से कंट्रोल एन प्रेस करेंगे और यहाँ से हम प्रीसेट साइज पे क्लिक करके ए फोर साइज को चूज कर लेंगे और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे ए फोर साइज का जो पेपर है वो आ चुका है। तो ये पेपर आने के बाद अभी आपको यहाँ पे इस वाले visiting card को इसमें ऐड करना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम इसे पकड़ के कुछ इस तरह से यहाँ पे लाएंगे और यहाँ पे छोड़ देंगे। तो इसका एक कॉपी भी यहाँ पे आ जाएगा, या फिर आप यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस करेंगे, कंट्रोल सी प्रेस करेंगे और यहाँ से कंट्रोल भी प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे आपका पेस्ट हो जाएगा। तो आप किसी भी तरीके से कर सकते हो। और इसे हम यहाँ से मिनिमाइज कर लेंगे और यहाँ से हम इसे बड़ा कर लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये ए फोर साइज में आ चुका है।
और सबसे पहले हम इसमें एक चारों साइड ऐड करेंगे बॉर्डर। तो बॉर्डर ऐड करने के लिए अभी हम इसे सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अभी आपको यहाँ पे एडिट मेन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से आप स्ट्रोक का जो विथ है दे सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे फोर पी एक्स का रख रहा हूँ और यहाँ से हम कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ब्लैक कलर को चूज करके ओके कर देंगे और यहाँ से भी ओके कर लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे एक चारों साइड बॉर्डर ऐड हो जाएगा। और इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे एक तरह से यहाँ पे लगाना है और ये लगाने के बाद अभी आपको इस साइड भी एक कॉपी बनाना है। तो कॉपी बनाने के लिए शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करेंगे और माउस से कुछ इस तरह से मूव करेंगे तो इसका एक कॉपी बन जाएगा। और कॉपी बनने के बाद अभी आप देख सकते हो यहाँ पे लेयर में आपको दो कॉपी दिख रहा होगा। तो इन दोनों लेयर को हम यहाँ पे लिंक करेंगे, सिर्फ बैकग्राउंड को छोड़ देंगे, बाकी दोनों लेयर को लिंक कर लेंगे। लिंक करने के बाद अभी आपको यहाँ पे कंट्रोल ई प्रेस करना है। तो जैसे आप कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दोनों लेयर एक ही इमेज में कन्वर्ट हो जाएगा और इसे हम यहाँ पे जहाँ भी मूव कराना चाहें कर सकते हैं। तो इतना होने के बाद अभी आपको यहाँ पे नीचे जितना भी कॉपी बनाना हो आप यहाँ पे बना सकते हो। तो कॉपी बनाने के लिए फिर से शिफ्ट और अल्ट को प्रेस करेंगे और माउस से कुछ इस तरह से जितनी बार हम खींचेंगे तो उसका एक कॉपी बनता चला जाएगा। तो इस तरह से आपको जितना भी कॉपी चाहिए आप यहाँ पे इस तरह से बना सकते हो। और फिलहाल आप यहाँ पे एक पेज में दस कॉपी बना सकते हो। तो मैं आपको दस कॉपी यहाँ पे बना के दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो अभी हमारा दस कॉपी यहाँ पे रेडी हो चुका है। और इतना होने के बाद फिर से सभी लेयर को लिंक कर लेंगे। सिर्फ आपको बैकग्राउंड को छोड़ देना है, बाकी सभी लेयर को लिंक कर लेना है। लिंक करने के बाद कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो ये दसों इमेज अभी हमारा एक ही इमेज में कन्वर्ट हो चुका है। और अगर आपको ये सेंटर में नहीं लग रहा है तो सेंटर में करने के लिए सिंपली अभी आप इसे सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए प्रेस करेंगे और यहाँ से सेंटर कर लेंगे और यहाँ से भी सेंटर कर लेंगे। तो ये भी हमारा सेंटर में आ चुका है। और अगर आप चाहते हो इसको प्रिंट करना तो आप यहाँ पे कंट्रोल पी की मदद से यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हो। और अगर आपको ये सेव करना है तो सेव भी कर सकते हो। तो सेव करने के लिए सिंपली आप यहाँ से फाइल पे क्लिक करेंगे, सेव एस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जहाँ कहीं भी सेव करना चाहें कर सकते हो। और यहाँ से आप जो भी नाम देना चाहें दे सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे कोई सा भी नाम दे देता हूँ और यहाँ से फॉर्मेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे जो भी फॉर्मेट में सेव करना चाहें, पीडीएफ या फिर जेपीजी या फिर पीएचडी, जो भी फॉर्मेट में सेव करना चाहें कर सकते हो। तो फिलहाल मैं यहाँ पे जेपीजी में सेव करने वाला हूँ और यहाँ से सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इस वाले ऑप्शन को फुल कर देंगे और यहाँ से ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ये भी हमारा ए फोर साइज में जो दस विजिटिंग कार्ड है वो सेव हो चुका है। तो मैं आपको ओपन करके भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो ये भी हमारा सेव हो चुका है डेस्कटॉप पे। तो मैं इसे ओपन करके भी दिखाता हूँ आपको। तो इस तरह से आप यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो ए फोर साइज में यहाँ पे दस विजिटिंग कार्ड बन के तैयार हो चुका है। तो इसी तरह से आप अपने photoshop के अंदर इस तरह का विजिटिंग कार्ड बना सकते हो। तो आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।